नमस्कार दोस्तों, अभी हम पढ़ेंगे pushyabhuti वंश या वर्धन वंश। तो जो pushyabhuti वंश थे या इनको वर्धन वंश कहा जाता है, तो गुप्त काल के पतन के बाद जिन राजवंशों का उद्भव हुआ उनमें मैत्रिक, मौखरी, पुष्यभूति, परवर्ती गुप्त और गौण प्रमुख थे। तो इन राजाओं में pushyabhuti वंश के शासकों ने सबसे विशाल साम्राज्य स्थापित किया। pushyabhuti वंश का संस्थापक था पुष्यभूति, इसीलिए इसे pushyabhuti वंश भी कहा जाता था। इसकी राजधानी थानेश्वर थी, जो हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले में स्थित वर्तमान थानेश्वर नामक स्थान पर थी। प्रभाकरन वर्धन इन वंश की स्वतंत्रता का जन्मदाता था तो तथा प्रथम प्रभावशाली शासक था। जो प्रभाकर वर्धन था ये एक स्वतंत्र राजा हुआ इस वंश का और सबसे प्रभावशाली भी हुआ, और जिसने परम भट्टारक और महाराजाधिराज जैसे सम्मानजनक उपाधियाँ धारण करी। प्रका प्रभाकरन वर्धन की पत्नी यशोमती थी, जिसके दो पुत्र हुए, राज्यवर्धन और हर्षवर्धन, तथा एक कन्या हुई इनकी राज्य राज्यश्री। तो प्रभाकर वर्धन के ती, तीन बच्चे थे, राज्यवर्धन, हर्षवर्धन और राज्यश्री। राज्यश्री का विवाह कन्नौज के मौखरी राजा ग्रह वर्मा के साथ हुई थी। मालवा के शासक देवगुप्त ने ग्रह वर्मा की हत्या कर दी और राज्यश्री को बंदी बनाकर कारागार में डाल दिया। राज्यवर्धन ने देवगुप्त को मार डाला, परंतु देवगुप्त के मित्र गौण नरेश शशांक ने धोखे से राज्यवर्धन की भी हत्या कर दी। शशांक शैव धर्म का अनुयायी था और इसने बोधि वृक्ष को कटवाया था। तो जो शशांक है उसने बोधि वृक्ष को कटवाया था, जो बोध गया का बोधि वृक्ष था। राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद 606 ईस्वी में 16 साल की अवस्था में इनका पुत्र हर्षवर्धन थानेश्वर का राजा बना। हर्ष ने शिलादित्य के नाम से, जिसे शिलादित्य के नाम से भी जाना जाता है, इसने परम भट्टा भट्टारक नरेश की उपाधि धारण की। हर्षवर्धन ने परम भट्टारक नरेश की उपाधि धारण करी थी। हर्ष ने शशांक को पराजित करके कन्नौज पर अधिकार कर लिया और उसे अपनी राजधानी बनाया। तो पहले इनकी राजधानी थानेश्वर थी, फिर हर्षवर्धन ने जब कन्नौज को जीता तो इसने अपनी राजधानी कन्नौज बना दी। हर्ष और पुलकेशिन द्वितीय के बीच नर्मदा तट पर एक युद्ध हुआ था, जिसमें हर्ष की पराजय हुई थी। तो जो चीनी यात्री ह्वेनसांग है वो हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। तो ह्वेनसांग को यात्रियों तो जो ह्वेनसांग था उसको यात्रियों में राजकुमार की कहा जाता था, नीति का पंडित भी कहते थे और वर्तमान शाक्य मुनि। तो शाक्य मुनि जैसा कि आप जानते हैं महात्मा बुद्ध को कहा जाता है, तो वर्तमान का शाक्य मुनि भी कहा जाता था ह्वेनसांग को। और जो ह्वेनसांग था वो नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ने आया था एवं बौद्ध ग्रंथ संग्रह करने के उद्देश्य से भारत आया था।
हर्ष ने 641 ईस्वी में अपने दूत को चीन भेजा तथा 643 से 645 ईस्वी में दो चीनी दूत उसके दरबार में भारत आए थे। तो जो हर्षवर्धन है, हर्ष ने कश्मीर के शासक से बुद्ध के दंत अवशेष बलपूर्वक प्राप्त किए थे। हर्ष के पूर्वज भगवान शिव और सूर्य के अनन्य उपासक थे। प्रारंभ में हर्ष भी अपने कुलदेवता शिव का परम भक्त था। चीनी यात्री ह्वेनसांग से मिलने के बाद उसने बौद्ध धर्म की महायान शाखा को राज्य श्रेय प्रदान किया और वह पूर्णतः बौद्ध बन गया। तो हर्षवर्धन ने बौद्ध धर्म का पालन किया और उसने अपना जो राजधर्म था वो भी बौद्ध धर्म बना दिया। हर्ष के समय नालंदा विश्वविद्यालय जो नाल नालंदा विहार महायान बौद्ध धर्म की शिक्षा का प्रधान केंद्र बन गया था। हर्ष के समय में जब हर्ष राजा था तो उसके समय में प्रयाग में प्रति पाँचवें साल में एक बहुत बड़ा समारोह होता था, जिसे महामोक्ष परि, परिषद कहा जाता था। तो ह्वेनसांग छठवें समारोह में शामिल हुआ था। बाणभट्ट हर्ष के दरबारी थे। जो प्रसिद्ध बाणभट्ट हैं, वो हर्ष के दरबारी थे। उन्होंने हरिश हर्ष चरित्र एवं कादम्बरी पुस्तकों की रचना करी। तो बाणभट्ट की दो पुस्तकें हैं, हर्ष हर्ष चरित्र और कादम्बरी। प्रियदर्शिका, रत्नावली, नागान, नागानंद नामक तीन संस्कृत नाट्य ग्रंथों की रचना भी हर्ष ने की थी। तो हर्ष अपने आप में एक महान कवि भी था। कहा जाता है कि धावक नामक कवि ने हर्ष की पुस्तक लिखी और ये भी कहा जाता है कि किसी धावक नामक व्यक्ति ने ये पुस्तकें लिखी थी। हर्ष को भारत का अंतिम हिंदू हिंदू सम्राट भी माना जाता है, लेकिन वो न तो कट्टर हिंदू था और ना ही वो सारे देश का शासक था। लेकिन ये कहा जाता है कि जो हर्षवर्धन था वो आखिरी हिंदू शासक था, जबकि उसने बौद्ध धर्म को अपना लिया था। हर्ष के अधीन शास, जो शासक, हर्ष के अधीन जो शासक होता था उसे महाराज अथवा महासामंत भी कहा जाता था। हर्ष के मंत्री परिषद में मंत्री को सचिव या अमात्य कहा जाता था। तो मंत्री को हर्ष के समय सचिव या अमात्य कहा जाता था। प्रशासनिक सुविधा के लिए हर्ष का साम्राज्य कई प्रांतों में विभाज विभक्त था। तो प्रांत को भुक्ति कहा जाता था और प्रत्येक भुक्ति का शासक राज्य स्थानिक या उपरिक अथवा राष्ट्रीय कहलाता था। हर्ष चरित्र में प्रांतीय शासन के लिए लोकपाल शब्द का भी ज़िक्र आया है। भुक्ति का विभाजन जिलों में हुआ था। ज़िले की संज्ञा थी कि विषय।
ज़िले की संज्ञा थी विषय मतलब ज़िले को विषय कहा गया और जिसका प्रधान विस्पति होता था। और इसके अंतर्गत जो आते थे उसको पाठक कहते थे मतलब आजकल के तहसील टाइप की जो इकाइयाँ हैं। ग्राम शासन शासन की सबसे छोटी इकाई थी और ग्राम का जो शासक था, प्रधान था, वो ग्राम पटलिक कहा जाता था। पुलिस के कर्मचारियों को चाट और भाट कहा जाता था तथा दंड पासिक तथा दंडिक पुलिस विभाग के अधिकारी को कहा जाता था, जो बड़ा अधिकारी होता था। अश्व सेना के अधिकारियों को बृहदेश्वर और पैदल सैनिक के अधिकारियों को बलाधिकृत या महाबलाधिकृत कहा जाता था। तो हर्ष के शासन में अश्व सेना के अधिकारियों को बृहदेश्वर और पैदल सेना के अधिकारियों को बलाधिकृत या महाबलाधिकृत कहा जाता था। हर्षचरित में सिंचाई के साधन के रूप में तुला यंत्र या जल पंप का उल्लेख मिलता है। हर्ष के समय में मथुरा सूती वस्त्रों के लिए काफ़ी प्रसिद्ध था। तो हर्ष के समय में मथुरा सूती वस्त्रों का केंद्र था। जो हर्षचरित है, उसमें जो हर्ष के समय की मंत्री परिषद है, उसमें जो प्रधान सचिव था उसको भांडी कहा जाता था और प्रधान सेनापति को सिंहनाद, अश्व सेना के प्रधान को कुंतल कहा जाता था और गज सेना के प्रधान को स्कंदगुप्त। तो दोस्तों, अभी हमने pushyabhuti वंश या वर्धन वंश के बारे में पढ़ा। तो आगे हम हिस्ट्री के और टॉपिक्स को देखते रहेंगे। तो इस तरह के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। Thank you.